Welcome friends, कैसे हैं आप सभी? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास ये F&D का एफ छः हज़ार मॉडल रिपेयर होने के लिए आया है, होम थिएटर 6500watt PMPO। और इसमें क्या प्रॉब्लम है दोस्तों, कुछ स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही है और दोस्तों ये प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा कर रहा है। तो देखेंगे दोस्तों क्या प्रॉब्लम हो सकती है सिस्टम के अंदर, क्या से आपको कैसे कैसे चेक करना है। आप देख सकते हैं 5.1 है, यानी कि एक बेस है, 5 स्पीकर सैटेलाइट इसके। तो दोस्तों इसे करेंगे रिपेयर और चलते हैं वीडियो की तरफ। जो चैनल पे नए हो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लेना, बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा चार्ज तो आपके लिए नहीं है। और वीडियो को लाइक कर लेना, आपके लिए बहुत मेहनत करके वीडियो बनाते हैं। तो सेट को स्टैंड बाय से रिलीज़ किया, देखिए आवाज़ मंदी है यहाँ पे, आवाज़ को यहाँ तेज़ कर लेते हैं। ये ऑक्स मोड पे लगा हुआ है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो ये देख सकते हैं ऑक्स मोड पे, ये देखिए थोड़ा करीब से देखिए, ऑक्स मोड पे है, ठीक है, यानी कि लेफ़्ट राइट दो ही उस सिस्टम से हमारा ये पांचों चैनल चल जाएंगे। अगर हमारा होता ये 5.1 पे तो क्या होता है, जिस पॉइंट पे हम सिग्नल देते उसी पॉइंट पे स्पीकर की आउटपुट आती। तो फिलहाल ऑक्स पे लगा रहे हैं तो लेफ़्ट राइट से ही पांचों चैनल ऑपरेट हो जाएंगे। तो ब्लूटूथ सिस्टम को हमने अपने कनेक्ट कर लिया है, इसमें ऑक्स कनेक्ट कर दी है और अभी साउंड को सुनाते हैं, आप देख सकते हैं। तो इसकी बेस वेस क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, बेस अच्छे से आ रही है, बेस में कोई समस्या नहीं है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ फिर से, ये देखिए बेस में वाइब्रेशन काफ़ी अच्छी आ रही है, एयर पंच भी काफ़ी अच्छा आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो स्पीकर्स हैं वो स्पीकर्स इसके काम नहीं कर रहे हैं। अच्छा होता क्या है, देखिए 5.1 में हमारा कोई वॉल्यूम वगैरह नहीं होता कि वॉल्यूम ख़राब हो गए, हमारे इसमें स्पीकर बंद हो गए होंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। मैं कैमरे को दूसरे में कैमरामैन को देता हूँ, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, मैं आपको वन बाय वन चेक करूँगा। देखिए भाई इनका ग्राउंड यानी कि निगेटिव एक ही होता है, मैं किसी भी एक में लगा के छोड़ता हूँ। पहले मैं कनेक्ट करता हूँ, ये देखिए, ठीक है, प्रॉपर, ये देखिए, ठीक है, आप देख लीजिए खुद ही किस में आ रही है किस में नहीं। तो आपने देख लिया दोस्तों, इसमें 3 स्पीकर बिल्कुल बंद हैं, सिर्फ इसके अंदर 2 ही स्पीकर रन कर रहे हैं, 3 स्पीकर काम नहीं कर रहे। सेंटर फ्रंट राइट या रियर राइट, मतलब साफ साफ जिस जिस पे जो लिखा हुआ है वही स्पीकर हमारा बंद है, देख सकते हैं आप। कुछ पे तो यहाँ पे डीसी ही आ रही है।
तो इसका रीज़न हो सकता है कि हमारा जो कार्ड है, जो हमारा इसके अंदर कार्ड लगा हुआ है ऑडियो के लिए, प्री एम्प सिस्टम के लिए, वो हमारी ऑडियो ना दे पा रहा हो आईसी पे, तब भी दिक्कत हो सकती है। आईसी पे अपनी 25 वोल्ट या अपने दोस्तों बारह जीरो बारह की वोल्ट वो प्रॉपर ना जा रही हो तब भी दिक्कत हो सकती है, या हमारा कोई प्रिंट फटा हो जब भी दिक्कत हो सकती है, या आईसी हमारी ख़राब हो चुकी हो तब भी दिक्कत हो सकती है। तो हमने कैमरे कर दिया है सेट, अभी करते हैं इसको ओपन और अब जल्दी से आपको दिखाते हैं। जैसे ही मैं वीडियो के शुरू में बोल चुका हूँ, जो हमारे नए हैं, जो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, हमारी वीडियो पे नए आए हैं, वो प्लीज़ नीचे रेड कलर का आपको सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा होगा, उसको सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, ऑल पे नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लेना, जिससे कि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। क्योंकि हमारी तरह यूट्यूब पे कोई नहीं सिखा सकता। और यहाँ पर दोस्तों हमारे पास रोज़ ना कुछ कुछ ना कुछ सिस्टम होता है रिपेयर होने के लिए। कभी कभार आप वीडियो ना आप डाल पाएँ साल में एक दो बार, तो कह नहीं सकते कोई, क्योंकि दोस्तों आदमी है, मशीन तो नहीं, बीमार भी होते हैं हम, ठीक है ना। <clears throat> तो ये देखिए दोस्तों, इसमें दो सिस्टम है। आप एक ये देख रहे हैं ऊपर की तरफ एक बोर्ड है जिसमें दोस्तों ऑडियो सिस्टम है और आउटपुट का सिस्टम है, ठीक है। ये वाला, ये ऑडियो सिस्टम हो गया कंप्लीट, इसका प्री एम बोर्ड बोल सकते हैं एक तरह से, से ऑडियो सिस्टम। और नीचे है दोस्तों हमारा ये एम्पलीफायर सिस्टम, यानी कि एम्पलीफायर बोर्ड। इसमें यहाँ पे देख सकते हैं पांच आईसी लगी हुई हैं और एक छठी आईसी जो है दोस्तों, ये दोस्तों अपनी बेस के लिए लगाई गई है। इसमें देखिए पाँच बीस तीस आईसी लगाई गई हैं, यहाँ देख सकते हो। ये देखिए इसके अंदर पाँच बीस तीस आईसी हैं, शुरू में एक ट्रांजिस्टर है, ठीक है। वो ट्रांजिस्टर रेगुलेशन के लिए लगा को उसे नहीं छेड़ेंगे, ये देख सकते हो। पांच आईसी हो गए टोटल यहाँ पे जो हमारी आउटपुट के लिए लगाई गई होती हैं, और छठी आईसी हमारी सब वूफर के लिए है। और इनको 5.1 में जो ऑडियो देता है वो ऊपर की तरफ सर्किट लगा हुआ आप देख सकते हैं। तो आप गिन लीजिए यहाँ से इसको छोड़ के, ये हमारा ट्रांजिस्टर है और ये जो आईसी लगी ये हमारी बेस की हो गई, और ये हमारे दोस्तों पाँचों के पाँचों अब सैटेलाइट की हो गई। तो अब इसमें हमें ये फाइंड करना है कि कौन सी आईसी ख़राब है। यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच, टोटल पाँच पिन है आईसी में। तो इसकी दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, पिन नंबर फोर पे आपको सभी पे काम करना है। कैसे, सेट को कर लेना है जी ऑन आपको। अब मैं आपको यहाँ से बिल्कुल डायरेक्टली समझा देता हूँ, बहुत सिंपल तरीके से समझाऊंगा। वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना, वरना दोस्तों काम अगर आप सीख रहे हैं या सीखना चाहते हैं या 5.1 का सिस्टम रिपेयर करते हैं तो उसमें दिक्कत आएगी। ध्यान रखना, मैं आपको कुछ समझाने के लिए कह रहा हूँ, यहाँ पे कोई कमाई वाला सीन नहीं है कि धोखाधड़ी वाला है। अब देखिए यहाँ तो कोई ज्वाइनिंग वॉइनिंग का पैसा तो लिया ही नहीं जाता। अब देखिए ये हमने अपने स्पीकर के वायर लिए। अब यहाँ पे हमने ग्राउंड ढूंढना है। ग्राउंड के लिए दो सिंपल होता है, जहाँ पे दो मेन कैपेसिटर लगे होते हैं उनके बीच वाला पॉइंट जो होता है निगेटिव पॉजिटिव एक जगह ज्वाइंट होता है, ये ग्राउंड होता है। जैसे यहाँ पे देख सकते हो ये सभी आईसीओ पे ग्राउंड गया हुआ भी गया और यहाँ पर से दोस्तों अभी इस ग्राउंड पे हम करेंगे क्या, ग्राउंड का सिर्फ सिग्नल जाता है, डायरेक्ट ग्राउंड नहीं जाता है इसी पे, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों, अब हमने यहाँ पे बोर्ड को आपको दिखा दिया। अब हम करेंगे सिस्टम को ऑन करेंगे। अब थोड़ा ध्यान से देखना, सिस्टम को ऑन करेंगे, स्टैंड बाय से रिलीज़ करेंगे और कनेक्ट कर लेंगे, उसमें सॉन्ग प्ले कर लेंगे। कहने का मतलब ये है, और ऑक्स मोड पे लगाना है, ये चीज़ याद रखनी है, 5.1 पे नहीं, ऑक्स मोड पे लगा के रखना है। अब आपको करना क्या है, सिंपली एक स्पीकर लेना है, स्पीकर का एक वायर ग्राउंड पर रख देना है, जैसे मैंने रख दिया यहाँ पे, या मैंने वायर को पकड़ लिया। अब ये जो चारों आईसी, पांचों आईसी लगी हुई हैं, आपको इनकी पिन नंबर फोर फोर पे वायर लगा के देखनी है। तो ये देखते हैं पहली आईसी पे, तो पहली आईसी पे साउंड आ रहा है, ठीक है, आप देख सकते हैं, ये देखिए, ठीक है जी, पहली आईसी पे साउंड आ रहा है। अब चलते हैं दूसरी आईसी पे, ये देखिए इस पर कोई साउंड नहीं है। पिन नंबर फोर पे स्पीकर की आउट होती है। तीसरी आईसी पे लगाते हैं, ये देखिए बिल्कुल करेक्ट आ रहा है साउंड, ठीक है जी, यानी कि एक आईसी ख़राब निकल गई, दूसरी तीसरी ठीक है हमारी, ठीक है। चौथी पे चलते हैं, ये देखिए तीसरी भी, चौथी भी ख़राब है और हमारे यहाँ पांचवी भी ख़राब है। तो सिर्फ इसके अंदर दो ही आईसी खराब ठीक है, हमारी ये आईसी बिल्कुल डेड हो चुके हैं। क्यों हो, हमने अब डेड कैसे घोषित कर दिया कि आईसी ही घोषित है, ऑडियो की प्रॉब्लम नहीं है, देख सकते हैं हमने इस तरह से घोषित किया क्योंकि इसकी आउटपुट में डीसी आ रही है। और डीसी दोस्तों अगर आती, मतलब बोर्ड से दिक्कत होती कि भाई डायोड वायोड ख़राब हो गए होंगे या हमारे ऑडियो सेक्शन में दिक्कत हो गई होगी, तो हम ऐसे मान सकते थे कि पांचों की पांचों आईसी पे और डीसी आती। लेकिन यहाँ पे सम कुछ ही आईसी पे, कुछ ही आईसी पे हमारी डीसी आउटपुट हो रही है पिन नंबर फोर पे। और जब ऐसा होता है ना, कुछ ही आईसी पिन नंबर फोर पे आउटपुट हो रही हो, या तो हमारी ड्राई सोल्ड हो, ड्राई सोल्ड लेकिन इसमें नहीं है, तो हमारा क्या दिक्कत आती है, वो हमारी आईसी पिन नंबर फोर से, वो पिन नंबर फाइव से और पिन नंबर फोर आपस में कनेक्ट हो जाती है, यानी कि अंदर शॉर्टिंग हो जाती है, उसे बोलते हैं हमारी आईसी शॉर्ट हो गई। तो अब हम करेंगे क्या, सिंपली हम इन आईसी को बाहर निकालेंगे। आईसी को निकालने के लिए इस बोर्ड को हमें यहाँ से खोलना होगा। बोर्ड यहाँ पे हीट सिंक पे कसा हुआ है, इसे जल्दी से खोलेंगे, आपका समय बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे, आपको दिखाएंगे। दोस्तों देखिए, चेक करने का मेथड होता है, हमें ये कंफर्म होना चाहिए कि यहीं पर दिक्कत है। भाई मन में कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। मैं उसी डाउट को क्लियर करने के लिए आपके लिए थोड़ी सी वीडियो बना देता हूँ लंबे करके, क्योंकि दोस्तों आपके माइंड में या कोई भी इस वीडियो को देख रहा है उसके मन में डाउट नहीं रहना चाहिए कि भैया ये कैसा था, क्यों था, कैसे नहीं। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आईसी जो होती है पिन नंबर वन पे इनपुट होती है और पिन नंबर फोर पे आउटपुट हो जाती है, और थ्री नंबर और फाइव नंबर सप्लाई की होती हैं। तो ये हमारे दोस्तों सिस्टम होता है। तो ये आईसी तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो बर्न हुई हुई है, हमने यहाँ पे खोल दिया हीट सिंक से बाहर, आप देख सकते हैं। अब हमें दोस्तों हीट सिंक पे लगाने से पहले कुछ सावधानी रखनी होगी, जो कि बहुत से क्या करते हैं भाई, आईसी लगाई, माइका पेपर धरा और कस दिया और कहानी खत्म, कस्टमर को दे दिया। ऐसे नहीं करना। सिस्टम आप इस समय ऑफ है, यानी कि एम्पलीफायर ये जो हमारा होम थिएटर है ऑफ है। तो अब जल्दी से जो जो आईसी पे हमारी ख़राब थी, हमने कट्टस लगा लिया था, गलत का चिन्ह लगा लिया था, तो हम इसे क्रॉस को, तो हम इसे यहाँ पे बाहर निकाल लेते हैं आईसी को। जो जो आईसी हमारी ख़राब है, डिसोल्ड पंप से निकाल लेते हैं या इलेक्ट्रिक डिसोल्ड पंप आता है उससे निकाल सकते हैं, जिससे आपको अच्छा लगे उससे निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे जो जो आईसी हमारी ख़राब है वो हमने यहाँ पे उसकी सोल्डिंग रिमूव कर दी है। ठीक है जी। अब हमने ये काम करने के बाद आईसी को निकाल लेना है बाहर। तो ये देखिए दोस्तों, ये आईसी तो हमने निकाल, ये देखिए दोस्तों आईसी फटी हुई भी है, आप देख सकते हो जल जली हुई आईसी है, देख सकते हो। ठीक है, तो ये आईसी ख़राब है, तो इस आईसी को हम दूसरी भी निकाल लेते हैं, जो जो ख़राब है वो सारे निकाल लेंगे। अब दोस्तों इसके अंदर जो आईसी लगी होती है वो टी डी ए बीस तीस आईसी होती है, जो कि हमारी उन्नीस वाट की होती है, बीस वाट की मानते हैं कोई सी, और ट्राइंगल की लगा सकते हैं, या आप दोस्तों इसके अंदर एस टी की बीस पचास आईसी भी लगा सकते हैं ओरिजिनल। तो यहाँ पे दोस्तों आप बीस पचास आईसी लगा दें तो दोस्तों की सिरदर्दी नहीं है, क्योंकि कस्टमर वापसी नहीं आएगा। अगर आप चाह रहे हैं कि कस्टमर वापसी बुलाना है तो बीस तीस की एस टी की लोकल आईसी लगा दो, लेकिन नहीं भाई, कस्टमर के साथ धोखा मत करो कभी भी यार, क्योंकि वो भी भाई हमारे ही तरह है, उसके पास भी फिर पैसा हराम का नहीं आ रहा, बहुत उससे आता है मेहनत से, ठीक है ना। तो ईमानदारी से काम करो दोस्तों, बहुत अच्छा रहेगा। तो जल्दी से मैं आईसी की डिब्बी उठाता हूँ, कैमरा हिल गया सॉरी। तो ये देखिए दोस्तों, मेरे पास ट्रायंगल की ओरिजिनल आईसी है, तो मैं यहाँ पे ओरिजिनल बीस तीस डालूंगा ट्रायंगल की, जो ख़राब ही नहीं होंगी जल्दी से। तो ये देख सकते हो डी बीस तीस ए ट्रायंगल की ओरिजिनल आईसी है ये। ये आईसी अगर दोस्तों जिस होम थिएटर में लग जाती है जल्दी से ख़राब ही नहीं होता है, बीस पचास की बिल्कुल टक्कर लेती है, कोई दिक्कत नहीं आती। तो हम इस आईसी को यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जब भी आप इंस्टॉल करो तो एक चीज़ इसमें खास ध्यान रखना, ये जो जितने भी सारे माइका पेपर हैं इनको आपको रिप्लेस करना होगा। मैं ये आपको क्यों कह रहा हूँ, जब आपको किसी भी होम थिएटर में ये लगने लग जाए कि इसकी आईसी बार बार ख़राब हो रही है बिना किसी रीज़न के, तो समझ जाओ दोस्तों आपका माइका पेपर लीकेज करने लगे हैं करंट को। बेशक उन आप कह सकते हो कि ये तो इतने मोटे हैं या हमारे ट्रांसपेरेंट नहीं हो रहे, तो आप, आप उस भ्रम में मत रहो। ये जो माइका पेपर हैं, क्या होता है काफ़ी दिनों बाद जब ये टाइट कसे रहते हैं तो अपने अंदर को करंट को ट्रांस मतलब आदान प्रदान करने लगते हैं, तो क्या होता है हमारी आईसी जल्दी जल्दी ख़राब होने लगती है। तो यहाँ पे हीटिंग कंपाउंडर लगा के आईसी पे, तो जब आपको ये कसना है, अब मैं क्या करूँगा, पहले इसके सारे जितने भी पेपर लगे हुए हैं उनको साफ़ कर लूँगा।
अभी दिखाऊंगा आपको। और बहुत अच्छे से ये सारे ए टू जेड पेपर डालेंगे और यहाँ से अच्छे से क्लीनिंग करेंगे कपड़े से। आपका समय बिल्कुल भी नहीं लेंगे, जितना ज़रूरी है वही लेंगे समय। तो इसे अच्छे से देखिए, हीट सिंक को हमने बिल्कुल अच्छे से क्लीन कर लिया है। ठीक है जी, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से क्लीन हो चुका है हीट सिंक। और सारी आईसी को भी हीट अपना जितने कंपाउंडर लगा हुआ है गंदा साफ़ कर लेना है। तो काफ़ी अच्छे से क्लीन हो गया है। अब हमें करना क्या है, यहाँ पे ये जो है हमने काट के लिए हैं, थोड़ा सा वीडियो पॉज किया था हमने काटने के लिए, क्योंकि हमारे पास कटिंग दूसरी थी, हमने काट लिख के काट के लेके आए हैं। तो दोस्तों अब हमें करना क्या, हमें ये देख लेना आईसी कहाँ पे सेट बैठ रही है बोर्ड को रख करके। तो वहीं पे आपने ये माइका पेपर आपको बिछा देने हैं पहले ही। इससे होता क्या है, ये दोस्तों हमारे हीटिंग को एब्जॉर्ब करने के लिए बहुत अच्छे होते हैं एक तो, और फिर उसके बाद दोस्तों वैसे तो हीट सिंक करती है एब्जॉर्ब, लेकिन ये करते क्या है, जो हमारे लोहे से मतलब जो इसका करंट है वो दोस्तों रोकते हैं जाने से। कैसा जाने से मतलब जैसे कि आपको हो जाए शॉर्टिंग बनाते बनाने से रोकते हैं, क्योंकि दूसरी तरफ विपरीत करंट होता है और जिधर उरली तरफ ये आईसी लगी होती है वहाँ विपरीत करंट होता है। तो इसी तरह से ये हमारे बीच में एक रोक लगाते हैं, एक प्रतिरोध का काम करते हैं। तो दोस्तों देखिए हमने हीट कंपाउंडर लगा लगा करके सभी माइका पेपर सेट बिठा दिए हैं और हमें यहाँ पे इस तरह से बोर्ड को रख करके पेज सभी कस लेने हैं। बोर्ड को सेट करते हैं, अभी आपको फाइनली दिखा देते हैं। करना कुछ नहीं है, अब यहाँ पे एक बार ही सेट करके आपको यहाँ पे पेच कस देने हैं पीछे की तरफ से बैक पैनल पे। हमारा बोर्ड यहाँ पे सेट बैठ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत से भाई कमी क्या करते हैं, एक चीज़ टेस्ट नहीं करते फाइनल लगाने के बाद, और करते क्या है, सेट ऑन किया और आईसी फट गई। अब वो क्या है कमी मैं आपको बता दूंगा, इसलिए कहता हूँ दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखा करो, कुछ ना कुछ आपको नया सीखने को मिलता रहता है। हम ऐसा नहीं है हर एक वीडियो में एक ही चीज़ को दोहराते हैं, और हमारे अंदर ये नहीं है कि छोटे मोटे उल्टी सीधी चीज़ों को ला करके उल्टे सीधे थंबनेल लगा करके दिखाया जाए, जो होता है जेन्युइन तरीके से दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारे बोर्ड जो है वो एम्पलीफायर बोर्ड बिल्कुल अच्छे से सेट बैठ चुका है, और जो आईसी है वो माइका पेपर पे एकदम बिल्कुल परफेक्ट तरीके से आ चुकी हैं। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, जितनी भी नई आईसी थी लगानी है वो आपको सेट बिठा लेनी है, मतलब जहाँ पे है उसकी लोकेशन बिठा लेनी है, सोल्डिंग नहीं करनी बिल्कुल भी, याद रखना है। सोल्डिंग जब तक नहीं करनी जब तक आपको यहाँ पे जो ऊपर प्लेट है वो सेट ना बैठ जाए। तो ये देख सकते हो इसे हमने यहाँ पे बिठा लिया है आईसी को।
ठीक है, आईसी बैठ चुकी है। इस ट्रैक को भी लगा देते हैं, ये हमारा आईसी को रोकने के लिए। ठीक है, तो ये हमारी आईसी को प्लेट रोकने के लिए, जैसे कि आईसी को जकड़ने के लिए कहा जाए तो हीट सिंक पर रोकने के लिए हम इसको इसको भी यहाँ पे लगा लेते हैं। तो यहाँ पे पेच कस लेते हैं इसके भी, क्योंकि दोस्तों अगर ये आपके प्लेट नहीं लगाई आपने तो होगा क्या, आपकी आईसी ढीली रह जाएगी, क्योंकि इसमें हर एक आईसी पे स्क्रू नहीं दिया गया। इसमें क्या गया गया है, एक लोहे की लेंथ बना दी, उसमें पेच कस दिए पीछे से, सभी सभी आईसी को रोक लेता है। ठीक है, तो इस तरह से हम इसके सभी पेचों को जल्दी से कस लेते हैं, फिर ज़रा अभी आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे सभी पेच हमें अच्छे से कस लेने होंगे, क्योंकि अगर आपने पेच ढीले छोड़ दिए तो आईसी फूकने के चांसेस दोबारा बने रहेंगे। तो सभी पेच कस चुके हैं हीट सिंक पे, और देखिए आईसी बिल्कुल अच्छे से माउंट हो चुकी है हीट सिंक पे। बस आपको अब फाइनली एक काम कर लेना है, आपको हीट सिंक से आईसी के बेस पे पिन नंबर थ्री पे, यानी कि जहाँ पे इसकी ऊपर की तरफ हीटिंग जाती है, वहाँ से आपको मीटर कंटिन्यूटी मोड पे लगा के ये देख लेना है कि आईसी हीट सिंक से शॉर्ट तो नहीं है। तो पहला ट्रांजिस्टर है, इससे तो शॉर्ट होगी होगी, सीधी सी बात है, इसको तो छोड़ देंगे, आईसी से करेंगे सीधा। ठीक है, तो यहाँ आईसी से देखेंगे, ये देखिए कोई भी शॉर्टिंग नहीं है, ये ट्रांजिस्टर से होगी क्योंकि ट्रांजिस्टर तो ऑलरेडी वहाँ पे डायरेक्ट है। ठीक है, ट्रांजिस्टर को छोड़ देंगे, ट्रांजिस्टर से कोई मतलब नहीं। वैसे कैपेसिटर चार्जिंग की रीडिंग आ रही है, शॉर्टिंग की रीडिंग नहीं आ रही है, चलो कोई नहीं, आईसी से देखेंगे। ये देखिए आईसी से कोई भी ऐसी रीडिंग नहीं है कि जो शॉर्टिंग की हो, तो इसका मतलब जो आईसी है हमारी प्रॉपर हीटिंग करने के लिए, मतलब हीटिंग हीट सिंक पे लगी है, कोई दिक्कत नहीं है। ये देख सकते हो प्रॉपर हर एक आईसी बिल्कुल प्रॉपर है, कोई भी शॉर्टिंग नहीं है, सिर्फ एक ट्रांजिस्टर से हमारी डायरेक्ट है, क्योंकि वो दोस्तों डायरेक्ट ऑलरेडी वहाँ पे ग्राउंड से अटैच है। तो हमारा क्या है दोस्तों, हमारी आईसी बिल्कुल प्रॉपर बैठ चुकी है। जब तक आपकी आईसी हीट सिंक से रीडिंग ना आए जब तक आपकी प्रॉपर नहीं है, मतलब मेरा कहने का मतलब ये है, हीट सिंक से आईसी पे कोई भी शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए। अगर आपके इस तरह के होम थिएटर हैं कि उसमें आउटपुट को वो जो सारा स्पीकर का जो पीछे का सेक्शन है जहाँ पे इनपुट आउटपुट लगते हैं पूरा ही लोहे का है, अगर उस पर आईसी माउंट कर रहे हैं तो दोस्तों उससे कोई रीडिंग नहीं आनी चाहिए। मेरा कहने का मतलब ये है, वरना हीट सिंक पे डायरेक्ट लगी होती है, माइका पेपर लगाने की जरूरत नहीं होती है, जिसमें खाली सिर्फ हीट सिंक होती है और लकड़ी के बॉक्स में कसा होता है, आपने देखा भी होगा। ठीक है, अब जल्दी से इसकी सोल्डरिंग करते हैं और आपको फाइनल टेस्ट करके दिखाएंगे। होता क्या है दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, बहुत सिंपल है। हमारे क्या होता है, पिन नंबर थ्री इसकी वोल्टेज के लिए होती है। अब वही वोल्टेज अगर दोस्तों ग्राउंड से अटैच हो जाए तो दोस्तों शॉर्टिंग बनेगी, और ग्राउंड हमारी हीट सिंक जो होती है आउटपुट में वो इसमें होती है, क्योंकि स्पीकर का जो माइनस लगा होता है वो इसी में लगा होता है। तो सीधी सी बात है दोस्तों, शॉर्टिंग बनाएगा, आप फॉल्ट ढूंढते रह जाओगे, आपको फिर फॉल्ट नहीं मिलेगा कि भैया फॉल्ट कहाँ है, समझ में नहीं आ रहा, तो वहाँ पे दिक्कत बन जाएगी। तो हम नहीं चाहते कोई दिक्कत बने, इससे पहले ही मैं आपको निवारण बता देते हैं।
कहने का मतलब ये है जो आउटपुट का पूरा सेक्शन है वो दोस्तों आपका अगर लोहे का मेटल का बना हुआ है तो उस पर हीटिंग कंपाउंडर लगा करके ये चेक कर लेना है कि आईसी शॉर्ट तो नहीं है उससे। तो सेट वो करते हैं ऑन, ब्लूटूथ मोड पे लगाते हैं, ऑक्स सिस्टम पे लगा करके अभी इसमें लीड लगाते हैं और आपको स्पीकर टेस्ट करा के दिखा देते हैं। तो जोन सा स्पीकर नहीं चल रहा था आपने देख लिया था, कुछ स्पीकर इसमें काम ही नहीं करते। अब आउटपुट में डायरेक्ट लगा के दिखा देते हैं आपको। चलो तो ये देखिए दोस्तों, ग्राउंड सब सबसे पहले ऊपर का ही स्पीकर नहीं चल पा रहा था, तो ये भी चल गया, देख सकते हैं, सुन सकते हैं आप बहुत अच्छे से। ठीक है, ये भी प्रॉपर काम कर रहा है। दूसरा चेक कर लेते हैं, दूसरा भी काम कर रहा है। दोस्तों अब सारे स्पीकर चल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आई, क्योंकि आईसी की ही दिक्कत आ रही थी। हमारी आईसी शॉर्ट हो चुकी थी, बार बार मैकेनिक से डलवा रहा था वो बार बार ख़राब हो जाती क्योंकि कोई ना कोई समस्या छोड़ा था, माइक पेपर ख़राब हो चुके थे उसके। तो साउंड अच्छा आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। हमारा साउंड सिस्टम पूरा अच्छे तरह से रिपेयर हो चुका है, बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से। तो I hope आपको दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना, और जो चैनल पे नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हमारे द्वारा आपको वीडियो कैसी लगती है हमें कमेंट में जरूर बता देना भाई, क्योंकि आपके लिए मेहनत करते हैं, आपके लिए वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ।